अभी लास्ट लेक्शर में हम लोगों ने दो केस डिसकस किये थे एक केस बन था जब बीटा लेस देन पाई प्लस अलफा था फूर्सा केस था हमारा बीटा ग्रेटर देन इस्कोल टू पाई प्लस अलफा था केस टू का एक स्पेसिफिक केस हम लोगों ने डिसकस किया था बीटा की वैलू मान लिया था पाई प्लस अलफा तो दोनों केस के कंपेरजन में हम लोग यह देख रहे थे कि अगर बीटा की वैलू एक्स्टिंशन एंगल की वैलू लेस देन पाई प्लस अलफा है तो हम वोल थी तो वो तो इसकी सप्लाई की एकपल आ रहे थी क्योंकि दो आउट्पुट की वेवफॉर्म और सप्लाई की वेवफॉर्म दोनों सेम थी तो आर्मस वेलू भी सेम आएगी केस वन में थोड़ा सा डिफर कर रहा था क्योंकि जो पॉर्शन हम लोग क्लिप कर पा रहे थे उसकी वजए से उसकी आरेमस वेलू कुछ कम हो रही थी फार्मूला हम लोग कल्कुलेट कर चुके थे वह डारेक्टी फार्मूला है इसके बाद दिखना कभी कभी कोश्चन में या एंसी क्यों में बीटा के तर्मस में न देके आपको फेस एंगल और फायरिंग एंगल के तर्मस में पूछेगा सम्टाइंश में भी ऐसा होता है अलफा यहां पर हमारा क्या होता है वीजा की तरह है फायरिंग एंगल और यह हमारा है यहां पर फेस एंगल कि एक मिनट बस रुखना जड़ा यह पापा पार है इसको मैं बंदर दो जड़ा है प्रसे एक मिनट फोल करना चीपेड यह फायरिंग एंगल और फेस एंगल इसके लिए तो हम लोग डिसकस कर चुके हैं कि बीटा इस के लिए अगर पाई प्लस अलफा से प्लस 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 कर चुके हैं दूसरा केस यह जो अलफा का रिएशन है या तो आप इसको एजिटम से क्यूं के लिए याद कर लो और अगर यह कहां से चीज़ रिलेशन निकल के आ रही है यह कैसे हो रहा है तो वह लेक्चर और लेडे रिकॉड़ेट पड़ा हुए चैनल पर वहां से आप जाके इसको देख सकते लेकिन यहां पर हम लोग इसको डिसकेशन में लेकि नहीं आरए क्कुकि टाइम हमारे पास कम है इसके बाद necks हमारा आ रहा है इंतीग्रल साइकिल कंट्रोल या आउन अफ यही रहेगा सब्सक्राइब आप यहां पर स्पेसिफाई नहीं कर रहे है कि आरल टाइप का सिंपल हमारा एक यह लोड इसमें हम आन आफ कंट्रोल में इंतेग्रल साइकल कंट्रोल में करेंगे क्या सपोस्पोज हमारे पास यह सप्लाइब वोल्टेग है कि यह बना रहे हैं इसमें कई सारी साइकल आपको बनानी आपको इससे कम में भी करा सकते हो इससे ज्यादा भी कर सकते हो डिपेट करेगा यह आपके पेस की दूस्त कितनी लिए कि यह हमारे पास क्या है सप्लाई वोल्टेज है अगर इसमें काउंटिंग आप करोगे कि कितने साइकिल की बात हमको कर रहे हैं वन कि तू कि थ्री को कि वाίν कि श क्यों ऐस्हों गया सेवन सेट कि नई और यहुई हो गया टैन है UM ड्मिन्स इनपुट कि टैन साइकिल अम लोगोंत ड्रॉख लिए इंपुट किट हैं इन्पुट की तन साइकल ड्रॉख र की integral cycle control में क्या करेंगे कुछ number of cycles के लिए अब यह depend करेगा कि हमें output कितना चाहिए उसके उपर यह depend करेगा कि कि कितनी number of cycles के लिए हम लोग thyristor T1 और T2 को firing जो delay होगा वो zero degree provide कराएंगे that means कुछ particular cycle के लिए या पर कुछ M cycles के लिए हम थारिस्टर T1 और T2 को behave कराएंगे as a diode और कुछ numbers of cycles के लिए हम लोग thyristor को firing देंगे ही नहीं चीक है कुछ number of cycles के लिए हम लोग firing देंगे कुछ number of cycles के लिए हम लोग firing देंगे ही नहीं तो यहां पे पस पॉइंट यह इसको जली सिलिक दे रहे हैं और एम साइकिल T1 and T2 fired at omega T, sorry omega T नहीं alpha की वेल लिखनी है मैं यहां पे अलपा is equal to zero degree और कुछ cycles के लिए और n cycle T1 and T2 kept off हम firing कराएंगे ही नहीं चीक है यह हमरा यहां पे इंटीग्रल साइकिल या on off control technique का पार्ट है कुछ साइकिल हमें कुछ साइकिल हम थारिस्टर T1 T2 को zero degree पे fire कराएंगे और कुछ साइकिल में हम लोग यहां पे firing देंगे ही नहीं ठीक तो suppose शुरू की तीन साइकिल जिसको हम बोलना है जिसमें हमें firing देनी है शुरू की यह तीन साइकिल है कि इन जनरल हमें discussion करना होगा यह इसको बोलना है M cycle जिसमें हम लोग firing देंगे then after जो remaining two cycle है हम लोग यहां पे firing नहीं प्रोवाइड कराएंगे इसको बोलने हम लोग N cycle फिर इसके बाद कि इन साइकिल जो next है इन जनरल M cycle की बात कर रहे हम लोग यह हमारी M cycle कि इस थोड़ा सा उपर कर दे हैं है M cycle और जो लास्ट भी यह बची है तो cycle यह हमारी है N cycle जिक तो कुछ cycle हम लोग on करेंगे कुछ cycle हम लोग आफ करेंगे थारिस्टर को तो M cycle में थारिस्टर हमारे क्या है T1 T2 on है यहीं पर लिख दे रहे हैं T1 and T2 क्या होंगे on होंगे इसी तरीके से N cycle में T1 and T2 क्या होंगे आफ होंगे तो कोई confusion ना हो इसलिए आगे भी इसी को हम लोग कॉपी कर लेते हैं ना इसी को भी ऐसे में साइकिल में ओन होंगे ओओंगे यह इस तरीके से कुछ चलेगा फाइरिंग एंगल हमने जीरो डिगरी प्रवाइड कर आई है अग्टमीज आउट्पुट क्या आएगा और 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 क्लियर है तो यहां पर हमने T1 को यहां पर हमने T2 को on किया फिर T1 फिर T2 फिर T1 फिर T2 फिर 3 के बाद से that means 4 और 5 साइकल में किसी को on नहीं करेंगे फिर T1 T2 T1 T2 T1 T2 on कर दिया फिर नेक्स तू साइकल में हम लोग किसी भी थारिस्टर को on नहीं करेंगे जब थारिस्टर जीरो डिगरी पे on हो रहे हैं फारिंग अंगेल जीरो है तो लोड डारेक्ली सप्लाई से कनेक्ट हो जाएगा आउट्पट वोल्टेज जैसा सप्लाई वोल्टेज वैरी कर रही है उस टू साइकल के लिए या एन साइकल के लिए हमने फारिंग नहीं थी तो आउट्पट वोल्टेज क्या हो जाएगा जीरो फिर नेक्स्ट पॉस्टिव निगेटिव पॉस्टिव निगेटिव पॉस्टिव निगेटिव पॉस्टिव निगेटिव पॉस्टिव करेंगे while zij कैसे हैंं साइकिल में हम लोग थायरिस्टर में फाइरिंग नहीं दे रहे हैं यह पॉर्शन जो आउट्पुट में हम लोग कट कर रहे हैं इसकी वज़े से हमारा क्या होगा आउट्पुट वोल्टेश कंट्रोल होगा इसके लिए अब हमें क्या करनी है कैल्कुलेशन आई होब यह पॉइंट क्लियर होगा इसमें कुछ नहीं करना है कुछ पर्टिकुलर एम साइकिल में टीवन टीटू की फाइरिंग ड चीट है यहां आउट्पुट वोल्टेश की हमें करनी है कैल्कुलेशन तो यहां पर ब्लूब कर लेते हैं कैल्कुलेशन कि कैंट है अब अब इसके आउट्पुट वोल्टेज की हमें निकालनी है आरेमेस वैलू यह जो आउट्पुट वोल्टेज आ रहा है इसकी आपको निकालनी है आरेमेस वैलू तो इसके लिए हमें लगाना क्या है एरिया कॉंसेट आप चाहो तो इसको जैसे प्रॉपर इंट्रिगेशन करते हैं उसको कर सकते हैं अदर्वाइस आपको डिरेक्टली क्या लिखना है सप्लाई का जो आरेमेस है आप वो लिखो मल्टिप्लाई कर दो एरिया कॉंसेट की हेल्प से निम्रेटर में आपका आएगा नंबर ओफ ओन साइकिल निम्रेटर में आएगी नंबर ओफ ओन साइकिल रिदेनुमिनेटर में आएगी नंबर ओफ ओन साइकिल प्लस नंबर ओफ ओ साइकल यह वैलू आप लिखोगे जैसे वहां पे रिक्टिफायर भी केस में एरिया कॉंसेट से हम लोग कर रहे थे और इसका क्या कर दोगे आप अंडरूट ले लोगे यह फार्मूला अगर हम लोग डारेक्टरी लगा देंगे तो भी आपका ठीक है वहां पे इंट्रिकेशन करने इसको पुड़ा बीचे शुप कर देते हैं तो यहां के इस फार्मूले के कॉर्डिंग अगर हम लोग कैल्कुलेट करेंगे अपना आउट्पुट की आर्मस वैलू तो उपर निम्रेटर में हो जाएगा एम डिनॉमिनेटर में हो जाएगा हमारा एम प्लस एन और इसका क् आउट्पुट की आर्मस वैलू कितनी हो जाएगी वी आउट्पुट की निम्रेटर में एम डिनॉमिनेटर में एम प्लस एन अब दो मिनट लगेगा विटा ओन होने में राउटर तब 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 झ्यांट beginner झयां में एम राएगा झाल में जआवाग lingu झाल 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 करो वाइस और स्क्रीन सेर हो रही है इसको पेस को नीचे कर देते हैं इसका हो जाएगा अंडरूट मल्टिप्लाई सप्लाई वोल्टेज का आरमेस आटीज इनेजर्विए सेरा हैं पी ये आगे अगे अंडरूट के अंडरूट के अंडरूट लगा दोंगे तो फिर गलत है लर्चे के आपका यह कुट का इक्वेशन चीक है अब यहां पर क्या है कि है हमारा यहां पर इसको बोलते हैं डूटी साइकल इस के को बोलते हैं डूटी साइकल और के की वैलू कितनी है एंग कि अद्वांटेज क्या होंगे इसके और किस कंट्रोल टेखनीक में क्या ड्वांटेज थे क्या डिस अड्वांटेज थे इसको कंपेर करना है हम लोग को ठीक है इसमें देखो क्या हो रहा है कुछ साइकल कुछ ऑन साइकल में क्या कर रहा है ओफ कर दे रहे हैं इसकी स्पीड कंट्रोल कर रहे हो with the help of on off control या integral cycle control तो जितनी cycle के लिए आपने supply दी नहीं है that means motor जो उसकी stored energy होगी in the form of inertia उसके rotor में जो भी energy store होगी in the form of inertia motor को उसी inertia की वजह से off cycle में rotate करना है अगर वो inertia कम हुआ तो motor की speed कम हो जाएगी अगर inertia ज्यादा रहेगा तो वो थोड़ी देर के लिए अपनी speed को maintain रख सकती है तो on off control की जो limitation वो यह है कि इसको low inertia motor या small motor में speed control के लिए हम लोग use नहीं कर सकते क्योंकि अगर motor का inertia कम हुआ small size की motor होई तो जिस समय off cycle चलेगी तो motor की speed क्या हो ही रेटेट से घटके 0 हो जाएगी तो फिर आपको ऐसा लगेगा कि motor क्या हो रही है एक बार बहुत तेज़ चल लई है फिर 0 हो गई बहुत तेज़ चल लई फिर 0 हो गई और अगर inertia जादा होगा तो motor क्या रहेगी जिस समय off period रहेगा तो due to store energy in form of the inertia वो motor की speed थोड़ी सी कम होगी लेकिन वो अपने रेटेट के करीब ही चलती रहेगी तो इसका यह में क्या है हमारा disadvantage है integral cycle control का इंट्रीग्रल cycle control का यह हमारा major disadvantage है कि एक नट रूप जाना है हाँ चीक है कि अब हमें करना है यहाँ पर कंपेरिजन कि तो सबसे पहले यहाँ पर इसका जो अमने observation किया है advantage के form में इसको समझ लेते हैं और फिर आगे हम लोग प्रोशीट करेंगे डाइप्रीश इसकी लिए कि यहाँ पर छीक है कि इसी जगर इसकी summary लिख लेते हैं इसके बाद आगे चलेंगे compare करेंगे और भी तक integral cycle control में जो लोगों ने पढ़ा है उसको summarize कर देते हैं इसका जो advantage होगा इसमें advantage और disadvantage में में यही एक focus है कि इसकी में जो harmonics generate होंगी harmonics generate होंगी वो क्या होंगी कम होगी क्योंकि यहाँ पर या तो full sign wave मिल लई है या तो नहीं मिल लई है face control में कुछ portion हम लोग क्या कर रहे थे कट कर रहे थे कुछ portion हम लोग कट कर रहे थे इसकी वज़े से harmonics ज्यादा आ रही थी इसकी जो main summary है इसमें harmonics कम जनरेट होगी क्यों क्योंकि यहाँ पर जो हमें output में voltage आ रहा है या तो pure sinusoidal है या तो फिर zero आ रहा है लेकिन अगर हम लोग face compare वाली बात करें face control टेकिनीक में देखो यह पर portion cut कर रहे थे यहाँ portion cut कर रहे हैं यहाँ portion cut कर रहे हैं यहाँ portion cut कर रहे हैं इस case में अगर harmonics analysis करेंगे तो harmonics ज्यादा introduce होंगी तो integral cycle control का या main advantage यही है कि harmonics यह कम generate करेगा लेकिन disadvantage यही है कि इसको आपको किवल use करना है high inertia load के लिए high inertia load का मतलब large side machine के लिए low inertia load के लिए हम लोग इसको use नहीं कर सकते ठीक है यह इसका major disadvantage है यह आपको याद रखना है ठीक है अब अगर लोग इसको summarize कर रहा है कि प्रेस कंट्रोल एज वेल एज में समरी के नाम से इसको लिख देते हैं में समरी दोनों की हमारी AC voltage controller की जो में समरी है इसको यहीं पर copy paste कर देते हैं समरी इसको आपनी का इसक Boss समरी की हमा अपकाफ एजय को यहा यहीं कार प्रेस कशक्ट है समरी के तूमारी क्याब रखनी कर दोंका यही जैंगर कि इसका जो में अमारा यह समरी निकल के आ रही है फेस कंट्रोल में इसमें हार्मोनिक्स जो जनरेट होंगी वह ज्यादा जनरेट होगी ट्रांसफार्मर जब आपने पढ़ा होगा और अगर आपको यह पढ़ाया गया होगा सीकी कि वजह से हार्मोनिक्स की वजह से जो हैवी रही इनरस करेंट फ्लो कर सकती है यह सिस्टम में इंटेग्रल साइकिल कंट्रोल के यह कुछ हमारे डिसब्वांटेज यह समरी है कि व नहीं कर सकते हैं यह हमारा सेकेंड कॉइंट है कि यह लिटेशन है कि आप वाइड रेंज ऑफ वोल्टेज कंट्रोल यहां पर आप नहीं कर पाऊगे यह केवल अपलाई कर सकते हैं हम लोग लार्ज साइज मशीन में और इसमें जो है हमारा यह कुछ एक पर्टिकुलर स्पेस्पिक लोड के लिए आप यूज कर सकते हो जैसे बोलना है कि लार्ज साइट मशीन के लिए यूज करेंगे अगर अब इन दोनों की एक नेट पर पढ़ी होगे अगर आप थोड़ा सा सर्च करोगे इसका 25 मॉडल से ये मशीन लेकर इसको रन कराओगे तो इनके टीएजगी को आप कंपेर कर पाओंगे एक नेट पर ये डेटा पढ़ा था लेकिन ये मोटर की क्या रेटिंग थी किस पर इंप्लिमेंट किया गया था यह चीज नहीं पता लेकिन यहां से एक हलका साब को एक आडिया लग ज कंट्रोल इन केस ऑफ इंट्रीगरइल साइक्ल कंट्रोल तो अगर यह विगर आपको थोड़ा सा लिंट दिखर हुआ जब और लार्ज कर दें यह दो कि यह है हमारा टना टेकनीक से मोटर पे जब हमने यह से मोटर पे थे अपना ही थी हुआ है यहां पर फाइर इंगिल कुछ रहा हो अलफा यह इंगिल भी इकसाई नहीं था यह एंगिल परवेडी करेगा टी एसडी यह है मेरा इंटेग्र साइकिल कंट्रोल का इसमें बीसाइद वो इस पेसिवाई नहीं था लेकिन ये देखके हम लोग लगा सकते हैं कि कितनी दीर यहां और इस चीज़ का थो आप को तना डिया होगा हो विजुलाइज नहीं होगा यह जिसको मैं मार कर रहा हूँ यह है 40 millisecond यह 20 millisecond इसमें कर क्या रहा है एक cycle on रख रहा है एक cycle off रख रहा है फिर cycle on रख रहा है और एक cycle off रख रहा है 20 millisecond का एक time period देट मिस frequency यह बता रहा है यह 50 Hertz के लिए हम लोगों ने किया है इसमें TSD की value देखो कि क्या रहा है इस टेक्नीक में integral cycle control में 1% और इसमें TSD देखो 61% that means speed control करने आप कर तो रहे हैं फेस control टेक्नीक से लेकिन 61% harmonics insert कर रहे हो सिस्टम में इसमें केवल harmonics लोग insert कर रहे हैं 1% तो no doubt आपका integral cycle control क्या है बेटर रैन दी की face control टेक्नीक है फिर अगर overall comparison बात करेंगे तो दोनों में कुछ न कुछ limitation है face control wide range of voltage control आपको provide करा देगा with suitable firing angle लेकिन harmonics ज्यादा generate कर रहा है integral cycle control THD कम generate कर रहा harmonics कम generate कर रहा है लेकिन wide range of voltage आपको provide नहीं करा पा रहा है डैट विस दोनों ही case में क्या हो रहा है कुछ न कुछ limitation है तो इसलिए जब भी ऐसा आता हो है कि हमें harmonics कम generate करनी है और wide range of voltage control obtain करना है तो हम लोग अब आते हैं multi stage कि AC वोल्टेश कंट्रोलर पे उस समय मोई लोग यूज करते हैं multi stage वोल्टेज कंट्रोलर में